Kojagari Laxmi Puja 2023 तिथि, बंगाली laxmi puja का महत्व, Lokkhi Puja. Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन से प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, kojagari Laxmi Puja, जिसे कोजागोरी lokkhi puja भी कहा जाता है, देवी लक्ष्मी को समर्पित है और बंगाल, उड़ीसा और पूर्व के अन्य हिस्सों में मनाई जाती है। भारत और पश्चिम कुछ क्षेत्रों में भी। भारत बंगाल में kojagari Laxmi Puja 2023 की तारीख दो अट्ठाईस अक्टूबर है। पूजा को बंगाली laxmi puja के नाम से भी जाना जाता है। भारत के पूर्वी हिस्सों में पूजा के लिए विशेष विधि या पद्धति का पालन किया जाता है। Kojagari Laxmi Puja कब मनाई जाती है? ये दुर्गा पूजा के बाद पूर्णिमा पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। बंगाली laxmi puja का महत्व, कोजगरी पूजा 2023 और कोजगरी पूजा व्रत का महत्व। कोजगरी पूर्णिमा के दिन ही शरद पूर्णिमा भी मनाई जाती है। धार्मिक मान्यता के अनुसार माना जाता है कि इस दिन देवी लक्ष्मी अपने भक्तों से मिलने आती है। मा, माता लक्ष्मी के आठ रूप हैं। इनमें से किसी भी रूप का ध्यान करने से देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। देवी लक्ष्मी के आठ रूप में धन लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, राजलक्ष्मी, वैभव लक्ष्मी, ऐश्वर्य लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, कमला लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी। इस दिन विशेष रूप से खीर बनाई जाती है क्योंकि इसका बहुत महत्व है। ये मिठाई दूध से बनाई जाती है जिसे चंद्रमा का प्रतीक माना जाता है। इसके अलावा जो लोग इस व्रत को करते हैं उन्हें मृत्यु के बाद सिद्धि की प्राप्ति होती है। इस दिन रात्रि जागरण का भी विशेष महत्व है। ऐसा कहा जाता है कि इस रात देवी अपने भक्तों के घर जाती है। जो भक्त जागते हैं उन पर देवी लक्ष्मी की कृपा बरसती है। कोजागरी व्रत के लिए बनाई गई मिठाई का महत्व। कोजागरी पूर्णिमा की रात को खीर बनाकर रखने की परंपरा है। इसका वैज्ञानिक महत्व भी बताया गया है। कहने की आवश्यकता नहीं कि आश्विन मास की पूर्णिमा को वर्षा ऋतु का अंतिम दिन माना जाता है। विज्ञान के अनुसार इस दिन चंद्रमा पृथ्वी के सबसे करीब होता है, जिसके कारण चंद्रमा की किरणें खीर पर पड़ती है, जिससे मन शांत रहता है और शरीर की रोग से लड़ने की क्षमता बढ़ती है। सांस की बीमारी वाले लोगों को इससे अच्छा फायदा मिलता है।
इसके अलावा आँखों की रोशनी भी बेहतर होती है। कोजगरी पूजा, कोजगरी व्रत कथा। कोजगरी व्रत के बारे में कई अलग अलग कहानियाँ विभिन्न स्थानों पर पाई जा सकती है। हम आपको बताएंगे कि इनमें से कौन सी कहानी सबसे लोकप्रिय है। प्राचीन काल में एक साहूकार था। उन, उनकी माँ लक्ष्मी, जिनकी दो बेटियाँ थीं, एक धर्मनिष्ठा थी जो पूर्णिमा का व्रत रखती थी। साहूकार की बड़ी बेटी ये व्रत रखती थी और पूरे विधि विधान से करती थी। दूसरी ओर उसकी छोटी बेटी अज्ञानतावश व्रत अधूरा छोड़ देती थी। जब वे व्रत पूरा करने में विफल रहा तो देवी लक्ष्मी क्रोधित हो गई। परिणाम स्वरूप साहूकार की छोटी बेटी के बेटे मरने लगे। एक बच्चे को जन्म देने के तुरंत बाद उसका बेटा मर जाएगा। इससे साहूकार की छोटी बेटी को बहुत बुरा लगा और उसने एक बुद्धिमान व्यक्ति को अपनी समस्या बताई। साधु साहूकार की छोटी बेटी को देखकर सारी स्थिति स्पष्ट हो गई। उसने साहूकार की छोटी बेटी को पूर्णिमा व्रत पूरा न करने और विधि विधान से न करने की गलती बताई। उसने साहूकार की बेटी को वचन दिया कि यदि वे पूर्णिमा का व्रत सही ढंग से पालन करेगी तो उसका बच्चा जीवित हो जाएगा। उसने ऋषि के निर्देशों का पालन किया और पूर्णिमा के व्रत को पूरा करने में अनुष्ठान किया। इससे उन्हें एक बच्चा हुआ, लेकिन कुछ दिनों के बाद उस बच्चे की मृत्यु हो गई। वे चिढ़ गई और फिर उसे अपनी बड़ी बहन की याद आई। उसने युवक को लकड़ी के एक छोटे से टुकड़े पर लिटाया और उसे ऊपर कपड़ा लपेट दिया। फिर उसने अपनी बड़ी बहन को बुलाया और उसे अपने ऊपर बैठने का इशारा किया। बड़ी बहन इस बात से पूरी तरह से अनजान थी कि बच्चे का शव मिल गया है। जैसे ही वे बच्चे पर बैठी, उसका लहंगा बच्चे को छू गया और बच्चा जीवित हो गया और रोने लगा। बड़ी बहन ने जब ये देखा तो उसे डांटते हुए कहा, तुम मुझे कलंकित करना चाहती थी, मेरे बैठने से ये मर जाती। जब छोटी बहन ने बड़ी बहन की बात सुनी तो उसने आदरपूर्वक कहा कि ये तो पहले ही मर चुकी है, ये केवल आपकी दृढ़ता और सदाचार के कारण ये जीवन में आया है। इस घटना के बाद साहूकार ने पूरे नगर को पूर्णिमा का व्रत करने का आदेश दिया। तभी से इस दिन को देवी लक्ष्मी को समर्पित त्योहार के रूप में मनाया जाने लगा। कोजगरी पूजा विधि।
Kojagari puja विधि। नारद पुराण में कोजगरी पूजा का उल्लेख है। इस व्रत में संबंधित विधि की जानकारी भी शामिल है। ये भक्ति आश्विन माह की पूर्णिमा के दिन की जाती है और पीतल, चांदी, तांबे या सोने से बनी देवी लक्ष्मी की मूर्ति की पूजा की जाती है। सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण बात, मूर्ति को वस्त्र पहनाया जाता है। कोजागरी व्रत पर देवी की पूजा सामान्य रूप से की जानी चाहिए। इसके बाद रात को चंद्रोदय के बाद विशेष पूजा की जाती है। आपको खीर ज़्यादातर रात के समय बनानी चाहिए और अगर आपके पास चांदी का बर्तन है तो चांद के ढलते ही उसे खुले में रख देना चाहिए। यदि चांदी के बर्तन उपलब्ध नहीं है तो इसके स्थान पर नियमित बर्तन का उपयोग किया जा सकता है। फिर रात के समय देवी लक्ष्मी के सामने सौ घी के दीपक जलाएं। इसके साथ ही माँ लक्ष्मी का मंत्र और आरती विधि पूर्वक करनी चाहिए। कुछ समय बीत जाने के बाद देवी लक्ष्मी को चंद्रमा की रोशनी में रखी हुई खीर का भोग लगाना चाहिए। अगले दिन देवी लक्ष्मी की पूजा करने के बाद इसे खोलना चाहिए। अगर आपको पैसे की दिक्कत हो रही है तो आपको इस कोजगरी पूर्णिमा पर देवी लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर हमेशा बनी रहती है। कोजागरी व्रत करने से देवी लक्ष्मी अपने भक्तों और अपने परिवारों को सुख और समृद्धि का उपहार देती हैं। इससे बच्चे भी खुश हैं। केवल शरद पूर्णिमा के दिन ही ये व्रत किया जाता है। शरद पूर्णिमा के दिन रात्रि के समय निकलने वाली चंद्रमा की किरणें मनुष्य के लिए अत्यंत लाभकारी होती है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये Kojagari Laxmi Puja video? Please comments करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.